जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Wisdom Education पे। अब की बार 110 पार इसी ध्येय के साथ, इसी उद्देश्य के साथ 67th BPSC Prelims के टेस्ट डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। इसका पीडीएफ ऑलरेडी हमने टेलीग्राम चैनल पे पोस्ट कर दिया था। मैं उम्मीद करता हूं कि आप सभी ने इसे सॉल्व कर लिया होगा। यह निश्चय आईएएस पटना का टेस्ट सीरीज है। आप लोग अगर चाहें पटना में अगर अवेलेबल हैं तो आप इसे ज्वाइन भी कर सकते हैं, जाकर के 67th BPSC Prelims के वो टेस्ट कंडक्ट करवाते हैं। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले हमारे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर दें, अपने दोस्तों के साथ, कलीग के साथ शेयर कर दें। जो भी BPSC की तैयारी कर रहे हैं उनके साथ निश्चित तौर पे इसे शेयर कर दें। कोई क्वेश्चन पूछना चाहते हैं, कोई सुझाव देना चाहते हैं, कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। वीडियो को निश्चित तौर पे लाइक कर दें। हमारा जो पहला क्वेश्चन है कि बिहार का प्रथम मुस्लिम विजेता कौन था। यहाँ पे BPSC दो तरह के क्वेश्चन पूछती है। एक तो डायरेक्टली क्वेश्चन ये पूछ देती है कि बिहार का प्रथम मुस्लिम विजेता कौन था, तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी बख्तियार खिलजी। दूसरा क्वेश्चन BPSC यह भी पूछ सकती है या पूछती है नॉर्मली कि बिहार के प्रथम मुस्लिम आक्रमणकारी बख्तियार खिलजी की जानकारी कहाँ से मिलती है, तो इसकी जानकारी जो मिलती है एक किताब है, बहुत फेमस किताब है, तबकात ए नासरी। तबकात ए नासरी एक फेमस किताब है, मिन्हाज उल सिराज की किताब है और उसी में ये जानकारी हमें मिलती है। तो ऑप्शन सी बिल्कुल सही है। देखिए BPSC का पेपर टफ हो रहा है और मुझे उम्मीद है कि इस बार भी पेपर टफ होगा। जिस तरह से BPSC का एग्जाम 66th BPSC के बाद जितने भी BPSC ने एग्जाम कंडक्ट करवाए हैं, चाहे ऑडिटर का एग्जाम हो, चाहे प्रोजेक्ट ऑफिसर का एग्जाम हो या अन्य एग्जाम हो, सभी में पेपर टफ आए हैं। दरोगा का पेपर आप देख लीजिए, दरोगा का पेपर भी काफ़ी टफ आया था। तो 67 BPSC Prelims का पेपर भी टफ आने वाला है, तो ये आप लोग पहले से तैयार रहिए। क्वेश्चन नंबर 2, उपनिषद का मुख्य विषय क्या है? तो उपनिषद बेसिकली फिलोसफी पे आधारित रहा है, तो दर्शन पे आधारित रहा है। क्वेश्चन नंबर 3, यापनीय किसका एक संप्रदाय था? तो यापनीय जैन धर्म का एक संप्रदाय था। ऑप्शन बी बिल्कुल सही है। अभिलेख जिससे यह प्रमाणित होता है कि चंद्रगुप्त का प्रभाव पश्चिम भारत पे था, तो रुद्रदामन का जूनागढ़ अभिलेख से पता चलता है, इससे जानकारी मिलती है कि चंद्रगुप्त का प्रभाव पश्चिम भारत पे था। ऑप्शन सी बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर 5, निम्नलिखित में कौन सा एक उग्रपंथी नहीं था? उग्रपंथी नहीं था तो गोपाल कृष्ण गोखले जो है उग्रपंथी नहीं थे। किस शासक वंश में मंदिरों और ब्राह्मणों को सबसे अधिक गांव दान में दिया गया? तो गुप्त काल में सबसे अधिक ब्राह्मण और मस्जिद को जो है दान में दिया गया। तो गुप्त काल इसका सही आंसर है, जहां पे ब्राह्मण और मंदिर को सबसे अधिक दान दिया गया। अच्छा, क्वेश्चन ये भी पूछता है कि सबसे अधिक मंदिर का निर्माण कब हुआ, तो वो भी गुप्त काल में ही हुआ है।
क्वेश्चन नंबर सेवन, किस मुस्लिम शासक के सिक्कों पे देवी लक्ष्मी की आकृति बनी हुई है? तो बहुत फेमस क्वेश्चन है और इसका सही आंसर है मोहम्मद गौरी। तो मोहम्मद गौरी के सिक्कों पे देवी लक्ष्मी की आकृति बनी हुई है। क्वेश्चन नंबर एट, एतमादौला का मकबरा आगरा में किसने बनवाया था? तो एतमादौला का मकबरा को लेकर के पिछले बार 66 BPSC में भी क्वेश्चन पूछे हैं, तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी नूरजहां ने बनाया था। किस शैली पे बना था? तो पित्रादुला शैली पे बना था। पित्रादुला शैली जो है बेसिकली वो क्या है, ये क्वेश्चन 66 BPSC में पूछा गया था। तो पित्रादुला शैली क्या है कि संगमरमर पे जो है नक्काशी किया जाता है इस तरह से, ऐसे ऐसे करके विभिन्न तरह की नक्काशी किया जाता है व्हाइट संगमरमर पे, तो उसी को कहा गया पित्रादुला शैली। और यही एग्जैक्टली क्वेश्चन पूछा गया था 66 BPSC में। क्वेश्चन नंबर नाइन, महाभारत के फारसी अनुवाद का शीर्षक क्या है? रज्मनामा। महाभारत के फारसी अनुवाद जो है रज्मनामा कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर टेन, शेख उद उल हिंद, शेख उल हिंद की पदवी किसे मिली थी? तो ये शेख सलीम चिश्ती को शेख उल हिंद की पदवी दी गई थी। क्वेश्चन नंबर इलेवन का बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, शून्य का आविष्कार किसने किया था? शून्य के आविष्कार को लेकर के कई सारे भ्रांतियां हैं। मैं सर्च कर रहा था आज भी, तो कुछ जगह कुछ और दिया हुआ है, कुछ जगह कुछ और दिया हुआ है, लेकिन जो मेरी टीम ने मुझे आंसर देने के लिए कहा है वो है ऑप्शन डी, किसी अज्ञात भारतीय ने। तो कुछ जगह आपको आर्यभट्ट भी मिल जाएगा, कुछ जगह आपको ब्रह्मगुप्त भी मिल जाएगा, लेकिन किसी अज्ञात भारतीय ने इसकी खोज किया है। तो ऑप्शन डी इसका सही आंसर है जो मुझे टीम ने बताया। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, आबू का जैन मंदिर किसने बनाया, किससे बना है? तो आबू का जो जैन मंदिर है वो बेसिकली संगमरमर से बना है। ऑप्शन डी बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, अलाउद्दीन खिलजी के प्रसिद्ध सेनापति में किसकी मंगोलों के विरुद्ध लड़ते हुए मृत्यु हो गई थी? तो इसका एग्जैक्ट नाम है, इसका सही नाम है जफर खान। जफर खान की मृत्यु जो है हो गई थी आपको मंगोलों से लड़ते हुए। ऑप्शन ए बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, निम्नलिखित मध्यकालीन विद्वानों और लेखकों में कौन जैन धर्म से संबंधित रहे हैं? तो ये काफ़ी फेमस रहे हैं हेमचंद सूरी। हेमचंद सूरी ये जो है जैन धर्म से संबंधित रहे हैं और अकबर ने स्पेशली इन्हें बुलाया था अपने यहाँ। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, पीडब्ल्यूडी लोक निर्माण विभाग, लोक निर्माण विभाग की स्थापना किसके समय में हुआ था या किसने किया था? तो एफएसटी फिरोज शाह तुगलक ने लोक निर्माण विभाग की स्थापना किया था। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, निम्नलिखित में किस एक शासक ने ईस्ट इंडिया कंपनी को दीवानी प्रदान की थी? शाह आलम द्वितीय ने। शाह आलम द्वितीय ने ईस्ट इंडिया कंपनी को दीवानी प्रदान किया था।
निम्नलिखित में किसने निकास के सिद्धांत का प्रतिपादन किया? निकास के सिद्धांत का जो प्रतिपादन किया है वो दादा भाई नौरोजी ने किया है। और इसने किस बुक में किया है तो उस बुक का नाम भी आप लोग जानते होंगे, poverty poverty in un British rule in India. अच्छा, यूपी पीसीएस में क्वेश्चन पूछा गया कि ये जो किताब है poverty in un British rule in India ये कब लिखा गया, किस साल लिखा गया? तो इस तरह से डीप में जाकर के क्वेश्चन पूछ रहा है उत्तर प्रदेश पीसीएस, और निश्चित तौर पर मुझे लगता है बिहार पीसीएस भी क्वेश्चन इस तरह से डीप में जाकर के पूछेगा। तो poverty in in un British rule in India जो किताब है वो लिखा गया है 1901 ईस्वी में। निम्नलिखित घटनाओं पर विचार कीजिए। तो सबसे पहले कौन सी घटना हुई है? तो सबसे पहले ये जो घटना हुई है संथाल विद्रोह हुआ अठारह सौ चौवालीस, अठारह सौ चौवन पचपन में, सॉरी चौवन पचपन में हुआ था संथाल विद्रोह। उसके बाद सिपाही विद्रोह हुआ था अठारह सौ सत्तावन में। अठारह सौ सत्तावन के जस्ट बाद अगर आप देखेंगे तो हुआ था नील विद्रोह 1860 के दशक में, और दक्कन के दक्कन दंगे जो हुए थे 1878 और 80 के आसपास हुए हैं। तो एग्जैक्ट इसका आंसर है दो चार एक तीन। राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि किसने दिया था? तो एक सही आंसर है इसका अकबर द्वितीय। अकबर द्वितीय ऑप्शन नहीं है इसलिए इसका आंसर होगा ऑप्शन ए। राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि अकबर द्वितीय के द्वारा दिया गया। यहाँ पे अकबर द्वितीय रहता तो सही आंसर होता, लेकिन अकबर है तो ये सही आंसर नहीं है। इसका सही आंसर है ऑप्शन ए। क्वेश्चन नंबर 20, भारत छोड़ो आंदोलन के समय में इंग्लैंड के प्रधानमंत्री कौन थे? तो इंग्लैंड के प्रधानमंत्री थे एटली। ऑप्शन बी बिल्कुल सही है, एटली उस समय में इंग्लैंड के प्रधानमंत्री थे। क्वेश्चन नंबर 21, विश्व में शांति और आपसी सहयोग स्थापित करने के लिए नेहरू जी ने कौन सा सिद्धांत दिया था? तो विश्व स्तर पे शांति और आपसी सहयोग को स्थापित करने के लिए नेहरू जी ने गुट निरपेक्षता का सिद्धांत दिया था। ऑप्शन ए यहाँ पे बिल्कुल सही है, वैश्विक स्तर पे शांति के लिए नेहरू जी के द्वारा ये सिद्धांत दिया गया था। जब भारत को स्वतंत्रता प्राप्त हुई उस समय में यूके यानी ब्रिटेन के किस पार्टी की सत्ता थी? तो उस समय में ब्रिटेन में लेबर पार्टी की सत्ता थी। ऑप्शन बी बिल्कुल सही है। जब भारत को आज़ादी मिली थी 1947 में, उस समय में ब्रिटेन में लेबर पार्टी की सत्ता थी। ऑप्शन बी यहाँ पे बिल्कुल सही है।
निम्नलिखित में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में कांग्रेस अध्यक्ष के चुनाव में सुभाष चंद्र बोस ने पट्टाभी सीतारमैया को पराजित किया था? तो ये त्रिपुरी अधिवेशन था 1939 में, इसे ही त्रिपुरी संकट के रूप में भी कहा जाता है। पट्टाभी सीतारमैया को समर्थन दिया था गांधी जी ने, और जब इनकी हार हुई थी पट्टाभी सीतारमैया की, तब गांधी जी ने कहा था कि ये मेरी व्यक्तिगत हार है, इस तरह से संबोधित किया था। और उसके बाद कांग्रेस का अध्यक्ष पद छोड़ दिया था सुभाष चंद्र बोस ने। जब गांधी जी ने ये कहा कि ये मेरी व्यक्तिगत हार है, तब सुभाष चंद्र बोस ने कांग्रेस का पद छोड़ दिया था। और उसके बाद उस अधिवेशन को जो अध्यक्षता किए थे वो किए थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने। इसका सही आंसर है option B. Question number 24, Garhwal regiment ने सैनिकों के प्रदर्शन पे गोली चलाने से इनकार कर दिया था, किस आंदोलन के दौरान ऐसा किया था? तो इसका सही आंसर है सविनय अवज्ञा आंदोलन। ऑप्शन सी बिल्कुल सही है। सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान गढ़वाल रेजिमेंट ने गोली चलाने से इनकार कर दिया था। क्वेश्चन नंबर 25, दिल्ली में 24 फरवरी 1922 को आयोजित अखिल भारतीय कांग्रेस समिति की बैठक में असहयोग आंदोलन वापस लेने के लिए गांधी जी के विरुद्ध निंदा प्रस्ताव किसने प्रस्तुत किया था? तो इसका सही आंसर है डॉक्टर मुंजे ने। क्वेश्चन नंबर 26, निम्नलिखित में कौन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष कभी नहीं चुना गया? काफी फेमस क्वेश्चन और कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है। लाल बाल पाल में सिर्फ बाल गंगाधर तिलक ऐसे व्यक्ति रहे हैं जो कांग्रेस के कभी भी अध्यक्ष नहीं चुने गए। तो बाल गंगाधर तिलक कांग्रेस के अध्यक्ष कभी नहीं चुने गए। Question number 27, Lord Curzon के द्वारा 1905 में बंगाल विभाजन किया गया और उसे रद्द कब किया गया गया? तो बंगाल विभाजन जो 1905 में हुआ है उसे 1911 में जाकर के रद्द कर दिया गया था। क्वेश्चन नंबर 28, महात्मा गांधी को सर्वप्रथम किसने राष्ट्रपिता कहा? तो महात्मा गांधी को सबसे पहले हमारे देश के वीर सपूत सुभाष चंद्र बोस ने राष्ट्रपिता कहा था। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, सुभाष चंद्र बोस ने कहा था राष्ट्रपिता। क्वेश्चन नंबर 29, फ्रांसीसी ने भारत में अपनी प्रथम और दूसरी फैक्ट्री कहाँ स्थापित किया था? तो फ्रांसीसी की जो पहली फैक्ट्री रहा है वो रहा है आपको सूरत में, और दूसरा फैक्ट्री जो रहा है वो मछलीपट्टनम में रहा है। तो ऑप्शन ए यहाँ पे बिल्कुल सही है। लॉर्ड क्लाइव के बारे में कहा जाता है, या लॉर्ड क्लाइव के बारे में सही स्टेटमेंट है। अच्छा, हर एक स्टेटमेंट से क्वेश्चन पूछता है। पहला स्टेटमेंट है कि यह भारत में अंग्रेजी राज का संस्थापक था, तो बिल्कुल सही है, पहला स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। दूसरे स्टेटमेंट पर हम चलते हैं।
इसने बंगाल में द्वैत शासन को लागू किया था, ये स्टेटमेंट भी सही है। तीसरा स्टेटमेंट, इसे स्वर्ग से उत्पन्न सेना नायक भी कहा जाता है। कई बार क्वेश्चन डायरेक्टली आपसे पूछेगा कि किस सेना अधिकारी को, किस अंग्रेज सेना अधिकारी को स्वर्ग से उत्पन्न सेना नायक कहा जाता था, तो इसे ही कहा जाता था, रॉबर्ट क्लाइव को ही कहा जाता था। और यह बंगाल का प्रथम गवर्नर था, ये भी सही है। तो इसमें चारों ही स्टेटमेंट सही है, इसके इसलिए इसका आंसर होना चाहिए ऑप्शन ए, चारों ही स्टेटमेंट सही है और हर एक स्टेटमेंट से इंडिविजुअली भी क्वेश्चन पूछा जाता है। क्वेश्चन नंबर 31, खरवार आदिवासी आंदोलन कब हुआ था? खरवार आदिवासी आंदोलन 1874 ईस्वी में हुआ था। ऑप्शन ए यहाँ पे बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर 32, 1908 में बाल गंगाधर तिलक को कितने वर्ष की जेल हुई थी? 1908 में बाल गंगाधर तिलक को 7 वर्षों की जेल हुई थी। ऑप्शन यहाँ पे सी बिल्कुल सही है, 7 वर्ष की इसे जेल हुई थी। 6 जुलाई 1942 को वर्धा में महात्मा गांधी ने कांग्रेस की कार्यकारी समिति में अपने भारत छोड़ो आंदोलन की चर्चा की। उस समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो 6 जुलाई 1942 को जो वर्धा में सम्मेलन हुआ था या कार्यकारी मीटिंग जो हुई थी कांग्रेस की, उसको जो लीड किए थे, उसकी जो अध्यक्षता किए थे वो मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद किए थे, ऑप्शन बी। 1940 में रेडिकल डेमोक्रेटिक पार्टी का गठन किसने किया? M N Roy. M N Roy ने 1940 में रेडिकल डेमोक्रेटिक पार्टी की स्थापना किया था। स्वतंत्र भारत में पहली गैर कांग्रेसी सरकार किस राज्य की थी? तो स्वतंत्र भारत में जो पहली गैर कांग्रेसी सरकार रही है वो केरल की रही है। ऑप्शन बी यहाँ पे बिल्कुल सही है। महात्मा गांधी किसकी कृतियों से अत्यधिक प्रभावित थे? तो महात्मा गांधी जो है लियो टॉल्स्टॉय को, लियो टॉल्स्टॉय से काफी अधिक प्रभावित थे, ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन है, गांधी जी ने सत्याग्रह की कला का अभ्यास रूप में कहाँ से सीखा था? गांधी जी ने सत्याग्रह, सत्याग्रह की जो कला है उसकी जो टेक्निक बेसिकली सीखा था वो दक्षिण अफ्रीका में ही सीखा था। तो क्वेश्चन नंबर 37 का आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। सत्याग्रह शब्द का निर्माता किसे दिया जाता है या निर्माता किसे कहा जाता है? तो ये भी गांधी जी को कहा जाता है, ऑप्शन ए।
क्वेश्चन नंबर 39, दक्षिण अफ्रीका, दक्षिण गांधी जी ने दक्षिण अफ्रीका में मिलने के लिए निम्नलिखित में कौन गया था? या गांधी जी से दक्षिण अफ्रीका में कौन जाकर के मिले थे? तो गोपाल कृष्ण गोखले की मुलाकात दक्षिण अफ्रीका में गांधी जी से हुई थी। गोपाल कृष्ण गोखले को गांधी जी का राजनीतिक गुरु कहा जाता है और लियो टॉल्स्टॉय को गांधी जी का आध्यात्मिक गुरु कहा जाता है। ये क्वेश्चन भी पूछता है कि गांधी जी का राजनीतिक गुरु कौन है? गोपाल कृष्ण गोखले। और गांधी जी का आध्यात्मिक गुरु कौन है? लियो टॉल्स्टॉय। तो दक्षिण अफ्रीका में गांधी जी से मिलने के लिए गोपाल कृष्ण गोखले गए थे। अब साइंस का पेपर शुरू होता है। अभी तक हिस्ट्री का पेपर था, अब साइंस का बेसिकली पेपर शुरू होता है। लोहा की कमी से कौन सा रोग होता है? तो गोइटर, ऑप्शन डी। जैव सेल, क्वेश्चन नंबर 41, निम्नलिखित में कौन सा एक जैव सेल है? तो संगमरमर, कोयला, ग्रेनाइट और स्लेट। तो जैव सेल क्या होता है कि जैव का एक पार्ट उसमें, जैसे कोयला कैसे बनता है, पेड़ पौधा जो है जमीन के नीचे लाखों वर्ष सड़े रह जाते हैं तो कोयला का निर्माण होता है। तो पेड़ पौधा जो है जैव का कहीं ना कहीं एक पार्ट है, तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी, कोयला। जैव सेल क्या है? कोयला। क्वेश्चन नंबर 42, निम्नलिखित में कौन सा एक जड़ नहीं है? तो सबसे पहले हम समझते हैं कि जड़ क्या है। वैसा फसल जिसमें कोना होता है, नॉर्मली आप इसको इस रूप में समझ लें कि जिसमें कोना होता है, जैसे गाजर, जैसे मूली, मूली इस तरह का होता है आपको, मूली गाजर, तो इसमें क्या होगा, एक पर्टिकुलरली कोना होता है। तो वैसा फल जिसमें कोना होता है वो क्या होगा, जड़ है। वैसा फल जिसमें कोना होगा वो जड़ होगा, और जिसमें कोना नहीं होगा, जैसे आलू, आलू कोना नहीं है, आलू इस तरह का होता है, तो आलू क्या हो जाएगा, आलू तना हो जाएगा। तो जिसमें कोना होता है वो जड़ है, जिसमें कोना नहीं होता वो तना है। तो आलू क्या है, तना है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए, आलू जड़ नहीं है, आलू तना है। बाकी गाजर हो गया, मूली हो गया, ये सब जड़ का पार्ट है। कैक्टस में जो सूल होते हैं किसका रूपांतरण होता है? कैक्टस में जो सूल होते हैं, सूल मतलब कांटा, कैक्टस का कांटा बेसिकली पत्ता होता है। ऑप्शन सी बिल्कुल सही है। इंडियन फॉरेस्ट इंस्टीट्यूट, भारतीय वानिकी संस्थान कहाँ पे है? तो देहरादून में है। काफ़ी फेमस क्वेश्चन है। स्टेथोस्कोप जो है, जो डॉक्टर यूज करते हैं, बेसिकली किस सिद्धांत पे काम करता है? तो ध्वनि के परावर्तन के सिद्धांत पे ये काम करता है। तो ऑप्शन यहाँ पे ऑप्शन सी बिल्कुल सही है, स्टेथोस्कोप ध्वनि के परावर्तन पे काम करता है। क्वेश्चन नंबर 46, पराश्रव्य तरंगे जो है कैसी, उसकी आवृत्ति क्या होती है? तो पराश्रव्य तरंगी क्वेश्चन को समझने की जरूरत है और थोड़ा ध्यान से देखने की हमें जरूरत है। देखिए पराश्रव्य तरंगी क्या होता है, उसका 20,000 एच जेड से अधिक होना चाहिए।
बीस हज़ार हर्ट्ज से अधिक आवृत्ति होना चाहिए, वैसी ध्वनि को पराश्रव्य तरंग कहेंगे। तो यहाँ पे एच जेड में कोई ऑप्शन नहीं है, तो इसको अगर आप किलो एच जेड में कन्वर्ट कीजिएगा तो ये हो जाएगा बीस किलो एच जेड। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए, बीस किलो हर्ट्ज से अधिक जो है आवृत्ति होना चाहिए, उसे ही कहा जाएगा पराश्रव्य तरंग। क्वेश्चन नंबर 47, 47 क्वेश्चन है कि बर्फ पे स्केटरिंग करना प्रदर्शित करता है कि दाब बढ़ाने पे बल्ब का गलनांक। अगर हम दाब बढ़ाते हैं, प्रेशर बढ़ाते हैं, तो बर्फ का गलनांक क्या होगा, घट जाएगा। ऑप्शन ए बिल्कुल सही है, दाब बढ़ाने पे बर्फ का गलनांक घट जाएगा। क्वेश्चन नंबर 48, निम्नलिखित में कौन सा प्रक्षेपास्त्र भूमि से वायु में जाने वाला प्रक्षेपास्त्र है, यानी भूमि से जो है वायु में मार करता है ऐसे। तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन ए है त्रिशूल। त्रिशूल वैसे भी नाम से भी स्पष्ट होता है, तो त्रिशूल जो है भूमि से हवा में मार करती है। वैद्युत आवेश को भंडारित करने के लिए उपयुक्त उपकरण क्या है? तो वैद्युत आवेश को भंडारित करने का जो उपयुक्त उपकरण है वो संधारित्र है, option B. Question number fifty, question number fifty, निम्नलिखित में कौन सा सर्वोत्तम विद्युत चालकता? विद्युत चालकता सबसे अधिक होता है एजी का, एजी यानी चांदी का, चांदी का विद्युत चालकता सबसे अधिक होता है, ऑप्शन डी बिल्कुल सही है। किसी व्यक्ति को मुक्त रूप में घूर्णन कर रहे घूर्णी मंच पे अपनी कोणीय चाल कम करने के लिए क्या करना चाहिए? तो उससे अपने हाथ को दोनों तरफ फैला ले, जैसे ये व्यक्ति है मान लेते हैं, तो इसको हाथ को अपना पूरा ऐसे फैला लेना चाहिए इधर से और इधर से। तो अपना इसका जो सही आंसर है क्वेश्चन नंबर 51 का वो हो जाएगा option C. Question number 52, संचार उपग्रह के लिए या उपग्रह संचार के लिए कौन सा विद्युत चुंबकीय विकिरण प्रयुक्त किया जाता है? उपग्रह संचार के लिए सूक्ष्म तरंगों का प्रयोग किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 52 का ऑप्शन सी होगा। थर्म किसका यूनिट है? थर्म जो है बेसिकली ऊष्मा का यूनिट है, ऑप्शन बी। थर्म यानी थर्मामीटर किससे जुड़ा हुआ है? ऊष्मा से जुड़ा हुआ है। वर्णांधता का दोष किस लेंस के द्वारा दूर किया जाता है? तो वर्णांधता बीमारी नॉर्मली किसी लेंस के माध्यम से दूर नहीं किया जाता है, तो इसका आंसर होगा option E, colour blindness normally अगर आपको हो जाता है तो वो किसी लेंस के माध्यम से उसे दूर नहीं किया जाता है, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ई।
हाइड्रोक्सी समूह का ऑर्गेनिक अम्ल है। हाइड्रोक्सी समूह का जो ऑर्गेनिक अम्ल है वो कार्बोक्सिलिक अम्ल है। ऑप्शन बी यहाँ पे बिल्कुल सही है। शुष्क बर्फ किसका ठोस रूप है? तो ठोस कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड का ठोस रूप है शुष्क बर्फ। किस लोहा अयस्क में 72% लोहा होता है? सबसे सर्वोत्तम किस्म का जो लोहा का अयस्क है वो हमारे पास मैग्नेटाइट, लेकिन चूंकि मैग्नेटाइट की मात्रा कम होती है इसलिए हम लोग सबसे अधिक लोहा जो निकालते हैं वो हेमेटाइट से निकालते हैं। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए मैग्नेटाइट। वह जीव कौन सा है जो वायु प्रदूषण का मॉनिटर है? कई बार क्वेश्चन पूछा गया। वायु प्रदूषण का मॉनिटर या वायु प्रदूषण का इंडिकेटर कौन है? तो लाइकेन को कहा जाता है। साधारण लवण का रासायनिक सूत्र क्या है? तो साधारण लवण जो है NaCl कहते हैं, sodium chloride, option A. Question number 60, वह परिवर्तन जिसमें कोई नया पदार्थ नहीं बनता उसे क्या कहा जाता है? तो उसे कहा जाता है भौतिक परिवर्तन, option A. Question number 61, silicon किसका पॉलीमर है? तो ऑप्शन ए यहाँ पे बिल्कुल सही है, सिलिकॉन जो है डायल्किल डाइक्लोरोसिलेन का पॉलीमर है, ऑप्शन ए यहाँ पे बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर 62, पंकिल जल के निस्सादन यानी के लिए प्रयोग किया जाता है, यानी जल को नॉर्मली साफ करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो ऑप्शन बी बिल्कुल सही है, साधारण फिटकरी का प्रयोग किया जाता है। सोडियम की खोज खोज किसने किया है? ये क्वेश्चन भी काफ़ी पूछा जाता है। क्वेश्चन नंबर 63 का सही आंसर है Humphry Davy, option A. Question number 64, पुरानी किताबों पर जो कागज होता है वो भूरा हो जाता है। नॉर्मली कागज क्या होता है? उजला कलर का होता है, लेकिन जो पुरानी कागज़ देखोगे आप वो कागज़ क्या हो जाता है? भूरा कलर का हो जाता है। तो किसके कारण भूरा कलर का होता है? तो सेलुलोज के ऑक्सीडेशन के कारण होता है भूरा कलर का। क्वेश्चन नंबर 65, संसद में चुनाव में मत देने का अधिकार, ये क्वेश्चन यूपीएससी में भी पूछा गया कि मत देने का अधिकार कौन सा अधिकार है? तो मत देने का अधिकार संवैधानिक अधिकार नहीं है, मत देने का अधिकार जो है कानूनी अधिकार है, लीगल राइट है। ऑप्शन सी यहाँ पे बिल्कुल सही है। लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण का आशय क्या है? तो स्थानीय सरकार को ही लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण कहा जाता है। ऑप्शन यहाँ पे डी बिल्कुल सही है 66 का।
निम्नलिखित में एक राज्य संघ का सह राज्य था और बाद में पूरा राज्य बना, तो वो राज्य है सिक्किम। ऑप्शन डी यहाँ पे बिल्कुल सही है। सिक्किम पहले एक सह राज्य था, बाद में एक पूरा राज्य बना। क्वेश्चन नंबर 68, चीन की राष्ट्रीय संसदीय निकाय को किस नाम से जाना जाता है? इस तरह से हमारे देश की जो संसद है उसे संसद कहते हैं, तो चीन के संसद को क्या कहते हैं? तो चीन के संसद को नेशनल पीपल कांग्रेस कहा जाता है। ऑप्शन सी बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर 69, किसका अभाव लोकतंत्र में उसके कार्य संचालन को असंभव बनाती है? ऑप्शन सी यहाँ पे बिल्कुल सही है, राजनीतिक दल। राजनीतिक दल का अभाव संसद में उसके कार्य संचालन को असंभव बना देगा। क्वेश्चन नंबर 70, संघ लोक सेवा आयोग के सदस्य का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? तो संघ लोक सेवा आयोग के जो सदस्य होते हैं उसका कार्यकाल होगा 6 वर्ष या 65 वर्ष की आयु। इसमें जो उनका पहले कंप्लीट हो जाए उतना का उनका कार्यकाल होगा, या तो छः वर्ष की छः वर्ष या पैंसठ वर्ष की उनकी आयु तक वो पद पे बने रह सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 71, वह प्रधानमंत्री कौन था जिसे संसद ने मतदान के द्वारा अपदस्थ कर दिया था, यानी मतदान के द्वारा उसे हटा दिया गया है? ऑप्शन सी वीपी सिंह को संसद में मतदान के द्वारा उन्हें हटा दिया गया था। क्वेश्चन नंबर 72, केंद्रीय मंत्रिमंडल के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव कहाँ प्रस्तुत किया जा सकता है? तो अविश्वास प्रस्ताव सिर्फ और सिर्फ ओनली लोकसभा में प्रस्तुत किया जा सकता है। ऑप्शन बी यहाँ पे बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर 72, भारतीय संविधान में कितने मौलिक कर्तव्य शामिल किए गए हैं? तो मूल संविधान जो था, मूल संविधान में तो मौलिक कर्तव्य था ही नहीं, और बयालीसवां संविधान संशोधन के माध्यम से 10 प्रकार के मौलिक कर्तव्य को शामिल किया गया था, और 2002 में छियासवां संविधान संशोधन 2002 के माध्यम से एक मौलिक कर्तव्य को और जोड़ा गया। तो अभी हमारे संविधान में टोटल 11 मौलिक कर्तव्य हैं। ऑप्शन सी 73 का ऑप्शन सी बिल्कुल सही होगा। राष्ट्रपति की सेवानिवृत्ति आयु क्या है? तो राष्ट्रपति का सेवानिवृत्त आयु का कोई व्याख्या नहीं किया गया। ऑप्शन 74 का ऑप्शन डी ई हो जाएगा। मकर रेखा कहाँ से नहीं गुजरती है? तो बोलिविया से। देखिए मकर रेखा, कर्क रेखा और भूमध्य रेखा, ये तीनों ही किस किस जगह से गुजरती है, सबका लोकेशन आप लोग याद रखिएगा। इससे क्वेश्चन नॉर्मली बनते ही बनते हैं। तो इसका सही आंसर है 75 का ऑप्शन ए बोलिविया से।
क्वेश्चन नंबर 76, राउरकेला इस्पात संयंत्र को लौह अयस्क की आपूर्ति होती है क्योंझर उड़ीसा से। ऑप्शन ए 76 का ऑप्शन ए हो जाएगा। ये क्वेश्चन भी पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर 77, चिल्का झील कहाँ पे अवस्थित है? तो चिल्का झील जो अवस्थित है वो उत्तरी सरकार में। ऑप्शन डी सही है, उत्तरी सरकार, यस उत्तरी सरकार यानी उड़ीसा में अवस्थित है। क्वेश्चन नंबर 78, बेरन द्वीप भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी बेरन द्वीप में अवस्थित है और कहाँ है? वो अंडमान निकोबार द्वीप समूह में है यानी बंगाल की खाड़ी में है। क्वेश्चन नंबर 79, समुद्री भृगु बनता है मुख्यतः किसके द्वारा? तो समुद्री धाराओं के द्वारा बनता है। ऑप्शन ए यहाँ पे बिल्कुल सही है, 79 का ऑप्शन ए। क्वेश्चन नंबर 80, अनेक प्रकार की शराब और शैंपेन के लिए प्रसिद्ध क्षेत्र है। देखिए शराब बनता है किससे? नॉर्मली अंगूर वगैरह से बनता है और अंगूर वगैरह कहाँ सबसे अधिक मिलता है? तो भूमध्य सागर के आसपास सबसे अधिक अंगूर का उत्पादन होता है। तो इसलिए जो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी होगा, भूमध्य सागर के आसपास के क्षेत्रों में सबसे अधिक शराब और शैंपेन का निर्माण होता है। क्वेश्चन नंबर 81, लानो कहाँ का घास स्थल है? तो गुयाना उच्च भूमि का घास स्थल है, ऑप्शन ए। क्वेश्चन नंबर 82, निम्नलिखित में कौन सा कायांतरिक सेल है? तो क्वेश्चन नंबर 82 का सही आंसर है ऑप्शन बी, नीस और सिल्ट, इसे ही कायांतरिक सेल कहा जाएगा। क्वेश्चन नंबर 83, निम्नलिखित में किस राज्य की सीमा बांग्लादेश से नहीं लगती है? त्रिपुरा की बिल्कुल लगती है, त्रिपुरा तीनों ओर से बांग्लादेश से घिरा हुआ। मिजोरम की बिल्कुल लगती है, मेघालय की भी लगती है, लेकिन मणिपुर की सीमा नहीं लगती है। तो इसका सही आंसर है option C Manipur. Question number 84, कौन सा सबसे ऊंचा पर्वत शिखर है? माउंट एवरेस्ट। हमारे पास जो माउंट एवरेस्ट है सबसे ऊंचा पर्वत शिखर है, ऑप्शन ए। कुल्लू घाटी किन पर्वत श्रेणी के बीच में अवस्थित है? ये क्वेश्चन भी पूछा गया है इनफैक्ट, और काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। कुल्लू घाटी काफ़ी फेमस जगह है हिमाचल प्रदेश में और टूरिस्ट प्लेस है। तो ये कहाँ पे पड़ता है? तो बेसिकली धौलाधार और पीर पंजाल के बीच में पड़ता है, ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर 86, उत्पत्ति की दृष्टि से निम्न पर्वत श्रेणियों में सबसे नवीनतम कौन है? तो पटकोई श्रेणी जो है ये सबसे नवीनतम है।
पटगोई बेसिकली शिवालिक का ही एक पार्ट कर सकते हैं आप लोग इसे। क्वेश्चन नंबर 87, शेर खान ने कब हिंदुस्तान का बादशाह के रूप में राज अभिषेक करवाया था? शेर खान मतलब शेरशाह सूरी। तो शेरशाह सूरी ने कब ने कब अपने आप को हिंदुस्तान के बादशाह के रूप में राज अभिषेक करवाया था? मुझे लगता है कि इस तरह का टफ क्वेश्चन भी BPSC आपको दे सकता है, तो इस तरह के क्वेश्चन के लिए भी हमें प्रिपेयर रहने की जरूरत है। तो इसका सही आंसर है 10 जून 1540 ईस्वी को शेरशाह सूरी ने या शेर खान ने हिंदुस्तान के बादशाह के रूप में राज अभिषेक करवाया था। क्वेश्चन नंबर 88, बिहार की राजधानी को किसने बिहार शरीफ से पटना किया था? तो ये भी शेरशाह ने किया था, ऑप्शन सी। बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में जो युद्ध हुआ था, यानी 1526 ईस्वी में, पानीपत की प्रथम लड़ाई के समय में या बाबर और इब्राहिम लोदी के जो बीच युद्ध हुआ था उस समय में बिहार का शासक कौन था? सिंपल क्वेश्चन यही पूछ रहा है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, बहार खान नूहानी। बहार खान नूहानी उस समय में यानी प्रथम पानीपत के युद्ध के समय में बिहार का शासक था। क्वेश्चन नंबर 90, बाबर के समय में बिहार का कुल वार्षिक राजस्व कितना था? टफ क्वेश्चन है, लेकिन इस तरह का कुछ क्वेश्चन पूछा जा सकता है। इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, चार करोड़ पाँच लाख साठ हजार रुपया। चार करोड़ पाँच लाख साठ हजार रुपया। क्वेश्चन नंबर 91, हुमायूं के समय में बिहार पे किसका अधिकार था? तो जिस समय में हुमायूं शासक था उस समय में बिहार पे अफगानियों का शासक था। ऑप्शन बी बिल्कुल सही है, अफगानी शासक था। और ये जो थे शेर शाह सूरी, इसे भी अफगानी शासक ही कहा जाता था बेसिकली। क्वेश्चन नंबर 92, बिहार को सर्वप्रथम अपने साम्राज्य में मिलाने वाला मुगल शासक कौन था? तो बिहार को सबसे पहले अपने मुगल साम्राज्य, जो बिहार को अपने साम्राज्य में मिलाया था वो बेसिकली अकबर था। 1576 में इन्होंने बिहार को मिलाया था। क्वेश्चन नंबर 93, ये क्वेश्चन भी पूछा गया और इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। अकबर कालीन बिहार कितने भागों में विभक्त था? तो अकबर कालीन जो बिहार था वो बेसिकली 7 सूबों में विभक्त था। ऑप्शन सी, 7 सूबा में विभक्त था अकबर कालीन बिहार। क्वेश्चन नंबर 94, बिहार में किस भाग में छिपी हुई बेरोजगारी पाई जाती है? तो बिहार के किस भाग में छिपी हुई बेरोजगारी अधिक पाई जाती है? बिहार में सबसे अधिक गरीब कहाँ है? उत्तर बिहार में। तो उत्तर बिहार में ही सबसे अधिक छिपी हुई बेरोजगारी पाई जाएगी, ऑप्शन डी।
बेकारी को दूर करने के दिशा में रोजगार ने जनन संबंधी योजनाएं रही है। तो बेकारी को दूर करने के लिए रोजगार ने जनन संबंधी योजनाएं रही है जो आंशिक सफल रहा है। ऑप्शन सी पूर्णतः सफल नहीं रहा। बेकारी को दूर करने के लिए इस तरह का योजना की जनन संबंधी योजना लाइए ताकि बच्चे की संख्या कम किया जा सके, ये पूरी तरह से कारगर नहीं सिद्ध हो सकती है। आंशिक रूप से सफल रही है, पूर्ण रूप से सफल नहीं हो रही है। तो ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर 96, उत्तरी बिहार के किस जिले में सर्वाधिक कृषि क्षेत्र में छिपी बेरोजगारी पाई जाती है? तो 96 का जो सही आंसर है option C Munger. Question number 97 interesting question है। 60 से 62वीं BPSC में डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा था। 60 से 62वीं में इससे रिलेटेड दो क्वेश्चन थे। एक तो कर्नाट वंश का पहला शासक नान्यदेव और कर्नाट वंश का आखिरी शासक हरि सिंह। तो दोनों क्वेश्चन पूछा गया था 60 से 62वीं BPSC में। कर्नाट वंश के पहले शासक कौन थे? नान्यदेव। और कर्नाट वंश के आखिरी शासक जो इस क्वेश्चन में है वो है हरि सिंह। कर्नाट वंश की राजधानी कहाँ थी? Simraungadh. Question number 98, okay 98, राजनीतिक रत्नाकर, राजनीतिक रत्नाकर के लेखक कौन थे? इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 98 का सही आंसर है चंदेश्वर, ऑप्शन ए। राजनीतिक रत्नाकर के लेखक चंदेश्वर हैं। क्वेश्चन नंबर 99, उद्वंत प्रकाश के लेखक कौन है? तो मौलिक कवि उद्वंत प्रकाश के लेखक हैं। क्वेश्चन नंबर 99 का आंसर ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 100, नालंदा बिहार का विध्वंसक कौन था? तो बिहार पर जो पहला मुस्लिम आक्रमणकारी था बख्तियार खिलजी, उन्होंने नालंदा विश्वविद्यालय को डिस्ट्रॉय किया था और साथ ही साथ विक्रमशिला विश्वविद्यालय जो भागलपुर में है उसको भी डिस्ट्रॉय करने का काम बख्तियार खिलजी ने ही किया था। ग्रेट विक्टोरिया मरुस्थल कहाँ है? तो ऑस्ट्रेलिया में है ग्रेट विक्टोरिया मरुस्थल, ऑप्शन ए। कुलगाड़ी के खान किसके लिए प्रसिद्ध है? तो सोना खनन के लिए प्रसिद्ध है, ऑप्शन सी। क्वेश्चन नंबर 103, ये क्वेश्चन भी BPSC में पूछा गया है। आप सभी को ज्ञात होगा कि कणीय तत्व जिसे पीएम कहा जाता है, पीएम 2.5 और पीएम 10, ये पॉल्यूटेंट है, प्रदूषक है। तो ये इसका संबंध किससे है? तो बेसिकली इसका संबंध है वायु प्रदूषण से। दक्षिण अफ्रीका में मध्य अक्षांशीय घास के मैदान को क्या कहते हैं? तो पोम्पास, ऑप्शन बी बिल्कुल सही है।
क्वेश्चन नंबर 105 क्वेश्चन यहाँ पे है, उच्च न्यायालय को संविधान के किस अनुच्छेद के तहत अधीनस्थ न्यायालय और न्यायाधिकरण का अधीक्षण करने का अधिकार है? तो बेसिकली क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि उच्च न्यायालय अपने जो नीचे के न्यायालय, अधीनस्थ न्यायालय या जिला न्यायालय है, उसकी देखभाल कर सकती है, उसको रेगुलेट कर सकती है किस आर्टिकल के तहत? तो ऑप्शन ए है 315 के तहत ऐसा कर सकती है। क्वेश्चन नंबर 106, यहाँ पे दो क्वेश्चन बेसिकली पूछा जाता है। एक तो डायरेक्टली क्वेश्चन आपसे पूछ दिया जाएगा कि कलकत्ता की स्थापना किसने किया था, तो कलकत्ता की स्थापना जॉब चार्नक ने किया था। लेकिन ये क्वेश्चन आपसे यहाँ पूछा गया है कि जॉब चार्नक ने 1770 में पहला आधुनिक बैंक कहाँ स्थापित किया था, तो वो पटना में किया था। तो ऑप्शन सी यहाँ पे बिल्कुल सही है 106 नंबर क्वेश्चन का। बिहार में सर्वाधिक शाखा किस बैंक की है? तो भारतीय स्टेट बैंक, एसबीआई की सबसे अधिक शाखा होनी चाहिए। ऑप्शन सी बिल्कुल सही है, यस। 107 का सी सही होना चाहिए। क्वेश्चन 108, ट्यूबलाइट में सामान्यतः कौन सी गैस होती है? तो पारे की वाष्प होती है और साथ ही साथ आर्गन होता है। फलों के रस को सुरक्षित रखने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो सोडियम बेंजोएट का प्रयोग किया जाना चाहिए, ऑप्शन डी। 109 का ऑप्शन डी होना चाहिए। आंसुओं में कौन सा पदार्थ घुला रहता है? तो आंसुओं में कौन सा पदार्थ घुला रहता है? ऑप्शन बी बिल्कुल सही है, लाइसोजाइम एंजाइम आंसुओं में घुली होती है। क्वेश्चन नंबर 111, एंजाइम होते हैं, एंजाइम बेसिकली प्रोटीन होती है, ऑप्शन बी। अच्छा, BPSC में एक बार क्वेश्चन पूछा गया था, ये तो क्वेश्चन है कि भारत में एकमात्र राज्य जो केसर का उत्पादन करता है, ये क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन सी जम्मू कश्मीर। BPSC में इसी में क्वेश्चन पूछा गया था कि विश्व में सबसे अधिक केसर का उत्पादन कौन सा देश करता है, तो हमें याद रखना है कि विश्व में सबसे अधिक केसर का उत्पादन करता है ईरान। निम्नलिखित में कौन से अलकनंदा और भागीरथी का मिलन मिल के गंगा नदी बनाती है? तो अलकनंदा नदी और भागीरथी नदी दोनों जो मिलती है, ये क्वेश्चन भी BPSC में पूछा है और 60 से बासठ भी BPSC में क्वेश्चन पूछा गया था। दोनों मिलती है बेसिकली देवप्रयाग में, ऑप्शन डी। निम्नलिखित भू आकृतियों में किसके द्वारा बिहार राज्य का उत्तर पश्चिमी भाग घिरा हुआ? तो बिहार राज्य का जो उत्तर पश्चिमी भाग है बेसिकली ऐसे यहाँ पे जो ये जो पार्ट है ये बेसिकली है पश्चिमी चंपारण और पूर्वी चंपारण, और बेसिकली सबसे पीछे है यहाँ पे पश्चिमी चंपारण। तो बिहार का जैसे मैप लीजिए, मैप ऐसे है, ऐसे, तो ये जो पार्ट है ये है उत्तर पश्चिमी भाग और ये बेसिकली घिरा हुआ है सोमेश्वर पहाड़ी से। यहीं पे आपको पश्चिमी चंपारण आता है, वाल्मीकि टाइगर रिजर्व यहीं पे है और ये घिरा हुआ है सोमेश्वर पहाड़ी से। ऑप्शन ए बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर 115, तेल नदी किसकी सहायक नदी? ये क्वेश्चन भी BPSC में पूछा था, 60 से बासठ में BPSC में क्वेश्चन पूछा है। इसका सही आंसर है ऑप्शन ई। क्वेश्चन नंबर 116, निम्नलिखित नहर प्रणालियों में से किससे बिहार के क्षेत्र में सिंचाई होती है? तो किस नहर से बिहार में सिंचाई होती है? ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही है, त्रिवेणी नहर से बिहार में सिंचाई होती है। क्वेश्चन नंबर 117, बिहार में निम्नलिखित में कौन सा रेशम वस्त्र उत्पादक केंद्र है? तो भागलपुर बिहार का रेशम वस्त्र उत्पादक केंद्र है, ऑप्शन सी। क्वेश्चन नंबर एक सौ एक, एक सौ अठारह, निम्नलिखित स्थानों में से भारत वेगन और इंजीनियरिंग लिमिटेड कहाँ स्थित है? तो ये क्वेश्चन मोकामा इसका सही आंसर है ऑप्शन डी। एक सौ दस, एक सौ अठारह का सही आंसर है ऑप्शन डी। क्वेश्चन नंबर 119, अक्साई चीन किसका पार्ट है? तो ऑप्शन के अनुसार अगर आप जाएंगे तो इसका आंसर इजी है क्वेश्चन, लद्दाख पठार अक्साई चीन का बेसिकली पार्ट है, या अक्साई चीन लद्दाख पठार का ही बेसिकली पार्ट है। क्वेश्चन नंबर 120, पश्चिमी हिमालय संसाधन प्रदेश का मुख्य संसाधन क्या है? तो पश्चिमी हिमालय संसाधन प्रदेश, जो पश्चिमी हिमालय है बेसिकली, यानी कश्मीर में जो हमारा हिमालय है, हिमाचल प्रदेश में जो हिमालय है, इसे पश्चिमी हिमालय कहा गया। और पूर्वी हिमालय जो नॉर्मली मेघालय वगैरह के आसपास जो हिमालय है, या अरुणाचल प्रदेश में जो हिमालय है, सिक्किम में जो हिमालय है, उसे पूर्वी हिमालय कहा गया। तो पश्चिमी हिमालय का मुख्य संसाधन क्या है? तो वन है, ऑप्शन ए। क्वेश्चन नंबर 121, राष्ट्रीय पर्वतारोहण दिवस कब मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय पर्वतारोहण दिवस जो मनाया जाता है, ऑप्शन वो सही है ऑप्शन सी, यानी 29 जुलाई को। 29 जुलाई को राष्ट्रीय पर्वतारोहण दिवस मनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर 122 इंपॉर्टेंट क्यों है? सबसे पहले मैं इंपॉर्टेंट बताता हूँ क्योंकि इसका डिस्कशन मैंने करंट की क्लास में किया था, दैनिक जागरण न्यूज एनालिसिस में किया था। लेबनान की राजधानी है बेरूत। बेरूत में एक केमिकल विस्फोट होता है और बहुत बड़ा केमिकल विस्फोट होता है, कई सारे लोग मारे जाते हैं और उसके बाद वहाँ की जो सत्ता है वो गिर जाती है, वहाँ की सरकार गिर जाती है, वहाँ के प्रधानमंत्री को रिजाइन करना पड़ता है और उसके बाद वहाँ पे नए प्रधानमंत्री का चुनाव होता है। इसलिए ये इम्पोर्टेंट है। आप सोच के देखिए कि एक केमिकल इंसिडेंट के बाद, एक केमिकल एक्सीडेंट के बाद बहुत सारे लोगों की मृत्यु होती है और वहाँ के प्रधानमंत्री को इस्तीफा देना पड़ता है, नए प्रधानमंत्री का चुनाव होता है। इसलिए बेरूत चर्चा में रहा है, लेबनान चर्चा में रहा है। इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, नजीब मिकाती लेबनान के नए प्रधानमंत्री बने हैं।
क्वेश्चन नंबर 123, क्वेश्चन नंबर 123, हंगर हॉटस्पॉट अगस्त से नवंबर 2021 में रिपोर्ट जारी किसने किया? तो इसमें मुझे लगता है कि इसका सही आंसर होना चाहिए, इसका सही आंसर ऑप्शन ई। लेकिन और मैं डिस्क्राइब करूं तो इसको तीन संस्था मिलकर बनाई है, एक तो एफ एफ ए ओ खाद्य और कृषि संगठन, दूसरा विश्व खाद्य कार्यक्रम और तीसरा वर्ल्ड बैंक। आई थिंक ये तीनों संस्था मिलकर बनाई, इसको आप लोग चेक कर लीजिएगा। लेकिन इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, चूँकि इसको जारी किया गया था मल्टीपल संस्था ने मिलकर इसे जारी किया था। Question number 124, question number 124, 75वें स्वतंत्रता दिवस समारोह पे किसने वेबसाइट इंडिया I D C point दो हज़ार इक्कीस point M O D dot gov dot in launch किया ताकि राष्ट्रीय उत्सव 2021 में विश्व भर में भारतीय क्षेत्र भारतीय भाग ले सकें? तो इसका सही आंसर है option A Ajay Kumar. Question number 125, interesting question है, अनुवांशिक रूप से गोल्डन राइस के उत्पादन को मंजूरी देने वाला विश्व का पहला देश कौन सा बना? तो विश्व का पहला देश जिन्होंने गोल्डन राइस को मंजूरी दिया है अनुवांशिक रूप से, यानी जीएम क्रॉप है यह, वो देश बना है फिलीपींस, ऑप्शन ए। विश्व प्रकृति संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? क्वेश्चन नंबर 126, तो विश्व प्रकृति संरक्षण दिवस जो मनाया जाता है वो मनाया जाता है 28 जुलाई को। कर्नाटका के नए मुख्यमंत्री कौन है? तो कर्नाटका के नए जो मुख्यमंत्री हैं वो हैं बसा Basavaraj Bommai, option C. Question number 128, question number 128 है कि विश्व हेपेटाइटिस दिवस कब मनाया जाता है? तो 28 जुलाई को विश्व हेपेटाइटिस दिवस मनाया जाता है, ऑप्शन ए। क्वेश्चन नंबर 129, कौन नागरिक उड्डयन सुरक्षा ब्यूरो के नए महानिदेशक चुने गए हैं? तो नागरिक उड्डयन सुरक्षा ब्यूरो के नए महानिदेशक चुने गए हैं वो हैं Nasir Kamal. Question number 130, drinking from drink from tap project किसने शुरू किया था? तो ये जो शुरू किया गया बेसिकली उड़ीसा का एक सिटी है पुरी, तो पुरी में ये शुरू किया गया, ऑप्शन बी बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर 131, रमप्पा मंदिर जिसे यूनेस्को विश्व विरासत सूची में शामिल किया गया कहाँ पे है? रमप्पा मंदिर तेलंगाना में है, option C. Question number 132, विश्व युवा कौशल दिवस कब मनाया जाता है? हमने जो कौशल अभियान भारत में चल रहा था उसका पाँच वर्ष छः वर्ष ऑलरेडी कंप्लीट कर लिया, इसलिए ये सारा का सारा योजना हमारे लिए फिर से एक बार इंपॉर्टेंट हो गया। तो विश्व युवा कौशल दिवस शुरू किया गया था बेसिकली 15 जुलाई को विश्व युवा कौशल दिवस मनाया जाता है।
क्वेश्चन नंबर 133, हाल में ही एनटीपीसी को किस राज्य में भारत का सबसे बड़ा सोलर पार्क स्थापित करने की मंजूरी दिया? तो एनटीपीसी ने बेसिकली राजस्थान में भारत का सबसे बड़ा सोलर पार्क बनाने की मंजूरी दिया है। ओलंपिक में भारत के लिए काफ़ी गर्व की बात थी कि एक व्यक्ति को, एक भारतीय को ओलंपिक में जिम्नास्टिक में जज चुना गया था। तो आपको क्वेश्चन बताना है कि उस व्यक्ति का नाम क्या है, तो वो व्यक्ति का नाम है दीपक काबरा। दीपक काबरा वो व्यक्ति थे जो भारतीय हैं जिन्होंने ओलंपिक में जिम्नास्टिक में जज की भूमिका निभाई थी। क्वेश्चन नंबर 135, B W F Sudirman cup 2023 किस देश में आयोजित होगा? तो इसका आयोजन होगा बेसिकली चीन में। चीन में सुदीरमन कप 2023 का आयोजन किया जाएगा। क्वेश्चन नंबर 136, विश्व बैडमिंटन चैंपियनशिप 2026 2026 का आयोजन कहाँ होगा? तो 2026 का आयोजन किया जाएगा भारत में। अच्छा, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन पूछा जा सकता है। विश्व बैडमिंटन चैंपियनशिप 2026 का आयोजन भारत में होगा। नेपाल के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? तो option A, option B Sher Bahadur Deuba Nepal के नए प्रधानमंत्री बने हैं, option B. Question number 138, June 2021 में आईसीसी महिला प्लेयर ऑफ द मंथ चुना गया, ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर 139, जून 2021 में आईसीसी पुरुष प्लेयर ऑफ द मंथ चुना गया, ऑप्शन सी यहाँ पे बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर 140, आस्था और संस्कृति के संरक्षण हेतु एक नया विभाग गठित किया गया, किस राज्य के द्वारा आस्था और संस्कृति के लिए एक अलग से विभाग गठन किया गया है? तो इस तरह का काम असम काफ़ी काम किया है, तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी यानी असम। अब 10 क्वेश्चन मैथ के हैं, मैथ का सिर्फ मैं आपको आंसर बता दूंगा, आप लोग चेक कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 141 का आंसर है ऑप्शन सी, 141 का आंसर है ऑप्शन सी। 142 का आंसर है ऑप्शन डी। 143 का आंसर है ऑप्शन डी यानी 15%। 144 का आंसर है ऑप्शन डी यानी 437। क्वेश्चन नंबर 155, 145 का जो आंसर है वो है ऑप्शन बी यानी 54। क्वेश्चन नंबर 146 का आंसर है, 146 नंबर क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन बी यानी 8। क्वेश्चन नंबर 147, 147, 147 का जो आंसर है ऑप्शन सी यानी 38। क्वेश्चन नंबर 148, 148, इसका जो आंसर है वो है ऑप्शन ए यानी 60,000। क्वेश्चन 149, 149 का आंसर है ऑप्शन डी यानी 9। क्वेश्चन नंबर 150, 150 का जो आंसर है इसका आंसर है ऑप्शन डी, इसका सही आंसर है 210। तो 150 का 150 क्वेश्चन हमने आपके साथ डिस्कस किया, कुछ जो इंपॉर्टेंट पार्ट थे वो भी मैंने आपके साथ चर्चा किया है। तो मेरी कोशिश रहेगी कि प्रत्येक वीक सैटरडे को एक पेपर मैं डाल दूंगा अपने टेलीग्राम चैनल पे, और संडे को, संडे तक आप लोग उसे सॉल्व कर लीजिएगा, और संडे को मैं एक डिस्कशन अपलोड कर दूंगा उसका, ताकि ये जो इनिशिएटिव है ये 67 BPSC में आपके सहयोगी हो सके, आप इससे कुछ फ़ायदा ले सकें या महत्तम लाभ ले सकें। 110 टारगेट रखिए, उसी के साथ आप लोग काम कीजिए। ये टारगेट होना चाहिए, मुझे लगता है कि ये टारगेट होना चाहिए, क्योंकि पिछले बार 108 कटअप गया था तो उससे कम आप नहीं मान के चल सकते हैं। आप मान के चलिए कि 67 BPSC में 110 कटअप होने वाला है। चलिए, वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। जो लोग BPSC की तैयारी कर रहे हैं उनके साथ जरूर शेयर कर दें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you so much. Please do like, share and subscribe. Thank you.